नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी लाइफ का एक किस्सा शेयर करने वाला हूं कि मैंने एक news channel स्टार्ट किया था और इतना ज़्यादा ग्रो करने के बाद वो news channel मुझे क्यों बंद करना पड़ा, क्यों मैंने बंद किया था। लाखों लोग वीडियोज देखते थे और ये किस्सा आज का नहीं, आज से कम से कम दो साल पुराना किस्सा है। और अगर आप लोग कुछ ऐसा स्टार्टअप करने की सोच रहे हो तो आप लोगों को ये story काफ़ी प्यारी लगेगी और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा कि हम अगर स्टार्टिंग करें तो ये चीज़ कैसी रहेगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अभी फ़िलहाल में मैं आगरा उत्तर प्रदेश में रहता हूं। इससे पहले मैं राजस्थान में रहता था। हुआ क्या कि राजस्थान में रहता था तो ऑनलाइन का सारा काम करता था, अपना वीडियो वगैरह भी चलती थी। तो हुआ क्या कि एक दिन ऐसे ही मैं कंप्यूटर पे बैठा था और कुछ काम कर रहा था, एक साथ मेरे सामने न्यूज़ फ्लैश होती है और उस न्यूज़ में था कि अलवर डिस्ट्रिक्ट जो राजस्थान का है वहाँ पर एक लड़की के साथ रेप केस हुआ। उस story को भी थोड़ा सा आपको सुना देता हूँ। होता क्या है, एक लड़की होती है, उसकी अरेंज मतलब जो शादी से पहले मिलना होता है उसे हमारे यहाँ लोकल में कहते हैं कि लड़की को प्राइवेट दिखाना। तो ऐसे दिखाई होगी, दिखाने के बाद मतलब रिश्ता फिक्स हो गया, पक्का हो गया। उसके बाद क्या हुआ कि लड़के ने लड़की से बोला हुआ कुछ समय बाद कि शादी को तो टाइम है, ऐसा करते हैं एक बार मिल लेते हैं। तो वो लोग आपस में मिलते हैं, मिलने के बाद बाइक से कहीं घूम रहे होते हैं। जैसे ही अलवर का जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र है, पहाड़ी एरिया है, तो वहाँ से निकल रहे थे, सुनसान जगह थी, तो कुछ मन चले वहाँ पे लोग खड़े थे, तो उन्होंने बाइक वगैरह रुकवाई और रुकवाने के बाद वहाँ से उनसे बात वगैरह करने लगे। जब उनसे सवाल जवाब किए गए, वो पूछ रहे थे आप कौन हो, कहाँ से आए हो, और ऐसे करते करते बात बदतमीजी पे आ गई और बदतमीजी से वहाँ पे एक केस हुआ जो इसमें पाँच से छः आरोपी थे और वो रेप केस था। अब हुआ क्या कि जब रेप केस हो गया और लड़की लड़के छिप के मिलने गए थे, तो मिलने के बाद ऐसा केस हुआ, अपने अपने घर वापस आए और दो से तीन दिन हो गए, घर वालों को किसी ने कुछ भी नहीं बताया। दो से तीन दिन बाद होता क्या है कि फेसबुक पर एक वीडियो वायरल होता है और उस वीडियो में वही पांच छह लड़के थे और वही लड़की थी, और जो हुआ था उनके साथ वो वीडियो उस समय उन लोगों ने रिकॉर्ड कर लिया था और तीन से चार दिन बाद वो वीडियो फेसबुक पर अपलोड कर दिया था। जब वो वीडियो अपलोड हुआ और इन लोगों के पास खबर आई कि हमारे साथ जो दो से तीन दिन पहले घटना हुई थी उसका वीडियो फेसबुक पे वायरल हो चुका है, तो इन्होंने क्या किया कि वहाँ पर जो पुलिस स्टेशन था वहाँ पे एफ I R लिखाने के लिए ये लोग गए।
लेकिन हुआ क्या था, उस समय चुनावी टाइम चल रहा था, तो चुनावी समय की वजह से जो पुलिस थी वो उधर चुनावी चीज़ों में तैनात थी, तो इनकी एफ I R नहीं लिखी गई। जो पॉलिटिकल पार्टियों से कांटेक्ट किया था, जो नेता लोग थे, उनसे विनती की गई कि हमारी एफ I R लिखवा दीजिए, हमारे साथ ये गलत हुआ है। तो उन्होंने बोला कि चुनाव है, दो दिन बाद चुनाव खत्म हो जाने दो, उसके बाद एफ I R वगैरह करा लेना। और पुलिस ने भी उस पर कार्रवाई नहीं की। दो से तीन दिन बीत गए, लेकिन जब ये खबर बढ़ रही थी और कोई भी एक्शन नहीं हो रहा था, तो उसके बाद मतलब चुनाव भी निकल गया, वोट भी डल गए, उसके बाद एफ I R लिखी गई। और उसके बाद कुछ न्यूज हेडलाइंस में ये खबर आई। जब मेरे को ये खबर मिली कि ऐसे ऐसे ये केस हुआ है, तो उस समय मेरे को बड़ा आहत हुआ, मेरे को बड़ा अजीब लगा कि ये चीज़ बहुत गलत हुई है और इनको कोई सपोर्ट भी नहीं कर रहा है। तो मैंने सोचा कि एक काम करता हूँ कि हमने भी इतनी पहचान बनाई है, ये जो घटना हुई है वो गांव की लड़की के साथ हुई है, तो उन्हें पता भी नहीं कैसे ऊपर तक गुहार लगाई जाए। तो मैंने क्या किया कि एक वीडियो बनाई थी और पूरे केस के बारे में मैंने उस वीडियो में डिस्क्राइब किया कि ऐसे ऐसे ये रेप केस हुआ है। और मैंने ट्विटर पे भी टैग किया, प्रधानमंत्री को किया, पुलिस को भी किया, सभी जगह मैंने पेज वगैरह पे उनके थे उन पे मैंने मैसेज किए और सारी जानकारी उन लोगों को दी। वहाँ से क्या हुआ कि एक वीडियो भी बनाई, वो वीडियो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे डाली और वो वीडियो हो गई ट्रेंड। तो मैंने कहा कि ये तो चलो अच्छी चीज़ है, किसी की जो दिक्कत थी वो थोड़ा ऊपर आएगी और उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी निकलेगा, जो अपराधी हैं उन्हें सजा भी मिलेगी। कुछ समय बाद क्या हुआ कि मैंने थोड़े ही दिन बाद तुरंत दूसरी वीडियो डाली, वो भी वायरल, फिर तीसरी डाली, वो भी वायरल। यानी कि वीडियो इस कदर वायरल हो रही थी कि मैं सुबह वीडियो रिकॉर्ड करके डाल रहा था आठ बजे नौ बजे, और वो वीडियो शाम होती जैसे कि चार से पाँच बजे थे और मेरी वीडियो पर चार लाख पाँच लाख व्यूअर आने लगते थे। उसके बाद क्या हुआ कि मैंने सोचा कि एक काम करता हूँ, थोड़ा बाहर भी लोगों की राय लेते हैं कि ये रेप केस इंडिया में होते हैं तो इनके बारे में लोगों से राय लेते हैं। मैंने नेताओं के पास गया, बात की, इंटरव्यू किए और वहाँ से फिर से मैंने मतलब न्यूज टाइप में बना के डाली। उसके बाद मैंने जो रेप केस पर लॉ है, इंडियन लॉ के हिसाब से क्या सजाएं मिलती हैं, किसको रेप केस माना जाता है, कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है, उन चीज़ों के ऊपर भी वीडियो रिकॉर्ड की। तो उस समय मेरा ये news channel नहीं था, मैं यूट्यूब पे ऐसे ही वीडियो डालता जा रहा था। एक चैनल था लेकिन news channel के नाम से कुछ भी नहीं था, ऐसे ही बना के रखा था। उस समय मेरे दिमाग में आया कि यार ये बहुत गलत हो रहा है, एक काम करता हूँ मैं इसको news channel बना देता हूँ। तो मैंने एक नाम सोचा और उस नाम से मैंने वो news channel बना दिया अपना यूट्यूब पे, और उसके बाद मैं लगातार उसकी वीडियो बनाने लगा।
अब होता क्या है कि कुछ समय बाद यूट्यूब पर जैसे वीडियो ट्रेंड करती हैं, आपके सब्सक्राइबर अच्छे हो जाते हैं, आपका वॉचिंग टाइम अच्छा हो जाता है, व्यूअर्स अच्छे हो जाते हैं, तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है और एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आपके चैनल से इनकम होती है। अब हुआ क्या, मेरा चैनल भी मोनेटाइज हुआ, लेकिन मेरी जो वीडियोज थी उस टाइम पे मैं जो वीडियो अपलोड करता था वो रेप केस वगैरह की वीडियो होती थी, तो ऐसी वीडियो पर एड्स नहीं आते, एडवर्टाइजमेंट कंपनियां नहीं दिखाती, तो वहाँ से इनकम तो नहीं हो रही थी। तो फिर मैंने सोचा कि ऐसा करो, इनकम नहीं हो रही, हर चीज़ पैसे के लिए नहीं की जाती, कुछ लोगों के हक के लिए की जाती है। तो मैंने सोचा कि चलो ऐसा करते हैं कि कंटिन्यू इस पर काम करते रहेंगे। तो लगातार घटनाएं भी हो रही। अब दिक्कत कहाँ पे हुई कि जहाँ पे हम लोग रहते थे, पहले मैं और मेरे बड़े भैया हम दोनों अकेले रहते थे। कुछ दिन बाद हमारी फैमिली भी उधर आ गई कुछ दिन के लिए। तो सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है कि जैसे हमारा कोई ऑफिस नहीं था, हमारा फ्लैट था और हम, मैं और मेरे बड़े भैया थे, तो उसे ऑफिस की तरह ही हम यूज करते थे। दो लोग रहते थे, उसमें दो रूम थे, सारी चीज़ें थी, तो हम अच्छे से न्यूज रिकॉर्ड कर लेते थे। लेकिन जब फैमिली आई तो दिक्कत क्या हुई कि कुछ ऐसे शब्द होते हैं उन्हें उनके सामने नहीं बोल सकते, तो न्यूज रिकॉर्ड करने में बड़ी दिक्कत होने लगी। अब न्यूज रिकॉर्ड करने में किस तरह की दिक्कत हो रही थी, जैसे कि रेप के जो शब्द हैं, इसके अलावा सेक्सुअल जो शब्द हैं, कैसे वो घटनाएं हुई हैं, उनको एक्सप्लेन करने में बड़ हिचक सी होती थी कि बगल में फैमिली है, मैं इस रूम में इस तरीके से बातें कर रहा हूँ, इस तरीके की वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इस तरीके की स्टोरियाँ सुना रहा हूँ। तो मैंने क्या किया कि ये चीज़ सही नहीं है, मैं एक काम करता हूँ, मैं टॉपिक को चेंज कर देता हूँ। मैं अब रेप केस वगैरह की वीडियो नहीं बनाऊंगा, मैं न्यूज़ की ही वीडियो बनाऊंगा, लेकिन किसी और टॉपिक पे बनाऊंगा। मैंने क्या किया कि टॉपिक को टर्न कर दिया। अब जैसे ही टॉपिक को टर्न किया, जो हमारे लोग थे, जो हमारी वीडियो देखते थे, वो ऐसी ही वीडियो देखते थे जो क्राइम से रिलेटेड वीडियो होती थी। लेकिन टॉपिक बदला तो वो व्यूअर्स का माइंडसेट तो वही था कि उन्हें उस तरह का कंटेंट चाहिए, लेकिन टॉपिक हमने बदल दिया, लेकिन उनका माइंडसेट नहीं बदल पाया, जिस वजह से क्या हुआ, चैनल्स पर व्यूअर्स आना डाउन हो गए। तो जिस चैनल पर चार से पाँच लाख व्यूअर आते थे, उस चैनल पर अब चार सौ से पाँच सौ व्यूअर रह गए थे। तो मेरा भी दिमाग ऐसा ही था कि यार इतने व्यूअर भी नहीं आ रहे तो इनकम नहीं होगी, तो क्या फ़ायदा काम करके। तो इस समय मैंने फाइनली सोचा कि इस चैनल को डाउन कर देते हैं, क्योंकि जिनकी वीडियो इस पे वायरल होती हैं उन वीडियोज को आ, मैं बनाना भी इतना पसंद नहीं कर रहा था, और जो यूट्यूब था वो भी वीडियो को डिलीट कर देता था, क्योंकि रेप केस, ऐसी वीडियो, सेक्सुअल वीडियो, इनको यूट्यूब भी सपोर्ट नहीं करता, वो भी डिलीट कर देता है। इसके अलावा मैं क्या प्रॉब्लम फेस कर रहा था जो न्यूज़ वाले फेस मोस्टली करते हैं, होता क्या था कि मैं जब लोगों के पास जाता था इंटरव्यू करने के लिए, और जो केस होते थे तो पॉलिटिकल पार्टियों के जो राजनेता होते थे, जो नेता लोग होते थे, उनका मैं इंटरव्यू करता, उनसे सवाल पूछता कि ये केस आपके एरिया में हुआ है तो आप क्या कहना चाहोगे, उनसे कड़वे सवाल होते थे। तो सबसे बड़ा इशू क्या होता था कि जिस समय वो न्यूज रिकॉर्ड होती थी उस समय तक वो न्यूज अच्छे से रिकॉर्ड होती थी, कोई दिक्कत नहीं। जैसे ही न्यूज कवर हो गई उसके बाद वो मीडिया वालों को साइड में ले जाते और बोलते कि इसमें से ये चीज़ें हटा दो, ये डिलीट कर देना, मैंने ये चीज़ बोली ये भी हटा दो। तो होता क्या था, वो पब्लिक के सामने तो बहुत कुछ बातें बोलते थे लेकिन साइड में ले जाके हटवाने की बोलते थे। और बहुत बार क्या होता था कि जैसे हम लोग नहीं हटाते थे, उन्होंने जो शब्द बोले हैं उनका वीडियो में दिखाते थे, तो फिर धमकियां मिलने लगती थी कि ये तुमने हमारा हमने मना किया था, ये किया वो किया, तुमने ऐसे कैसे कर दिया। तो वो चीज़ हम लोग रहते थे यहाँ से आउट ऑफ स्टेट और वहाँ पे ये प्रॉब्लम फेस हम लोग कर रहे थे, तो बहुत सारे खतरे भी हो गए थे। तो मैंने एक चीज़ सोची कि अपना सिंपल सा ऑनलाइन का काम है, ई कॉमर्स का बिजनेस है, उसे चला रहे थे, क्या ये न्यूज़ के काम में फंस गए। और फंसे तो ऐसे फंसे कि लगातार प्रॉब्लम भी हो रही है, लोगों को हमसे दिक्कतें भी हैं। और बहुत सारी पार्टियां बोलती थी कि ये खबर उठाओ, मतलब अपोजिट पार्टी की है क्योंकि उनकी सरकार है, तो उनकी जो अपोजिट पार्टियां थी कि अरे यहाँ पर रेप हो गया, आप ऐसा करो, ये फेक न्यूज़ बना दो, इसमें ये चीज़ और ऐड कर दो, इस नेता का नाम और ऐड कर दो, इतने पैसे ले लेना। तो ये चीज़ें थी, थोड़ी रिस्की चीज़ें थी, तो हमने वो चीज़ वहीं पे बंद कर दी। तो वहाँ से आने से पहले, राजस्थान से मैं आगरा जब आया उससे पहले ही मैंने वो चैनल बंद कर दिया। फिर क्या किया, वो सारी वीडियो वगैरह मैंने डिलीट कर दी और फिर से मैंने न्यूज टुडे नाम से ही चैनल शुरू किया। वो भी कंटिन्यू नहीं हो पाया, अभी कोई प्रॉब्लम की वजह से वो भी बंद करके रखा है। लेकिन उस पर न्यूज़ जो कवर हो रही है काफ़ी अच्छी कवर हो रही है, आठ से दस न्यूज़ हमने कवर की, काफ़ी अच्छी की। इन फ्यूचर अगर मैं न्यूज़ का काम करूँगा तो न्यूज़ टुडे हमारा चैनल है उससे ही करूँगा। और ये एक्सपीरियंस आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, आपकी कोई राय हो तो आप कमेंट करके बता देना। ये ब्लॉग तो नहीं है, वीडियो है, या किस्सा बोल सकते हैं, किस्सा कैसा लगा वो तो आप बताओगे ही। और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देना। धन्यवाद ये ब्लॉग देखने के लिए।